नमस्ते साथियों, मुख्यमंत्री ladli behna yojana के सातवीं किस्त से संबंधित इस महत्वपूर्ण वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि madhya pradesh चुनाव के जो नतीजे हैं वो आ चुके हैं और madhya pradesh में एक बार फिर से शिवराज सिंह चौहान की जो सरकार है वो बन चुकी है। और इसी के साथ दोस्तों, आज की डेट में यहाँ पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा मुख्यमंत्री ladli behna yojana के सातवीं किस्त कब जारी की जाएगी उससे संबंधित जानकारी दी गई है। देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों, ये आर्टिकल जी बिजनेस हिंदी की तरफ से लिखा गया है, जिसमें यहाँ पर क्लियर जानकारी लिखा गया है कि ladli behna yojana शिवराज के लिए गेम चेंजर बनी योजना, लेकिन अगली किस्त का पैसा कब आएगा, सीएम ने दे दिया अपडेट। तो दोस्तों यहाँ पर शिवराज सिंह चौहान के द्वारा बता दिया गया है कि लाभार्थियों को कब पैसे दिए जाएंगे। इसमें पूरी जानकारी दूंगा कब पैसे मिलेंगे और कितने रुपए मिलेंगे, इससे संबंधित भी जानकारी दी गई है। और जो बड़ी अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि इस बार तीन हज़ार रुपये लाभार्थियों को मिलेंगे। तो चलिए मैं आप लोग को यहाँ पर डेट दिखा देता हूँ किस डेट को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा लाभार्थियों के बीच मुख्यमंत्री ladli behna yojana के तहत सातवीं किस्त का जो आ, दोस्तों राशि है वो ट्रांसफ़र किया जाएगा। देख सकते हैं नीचे जैसे हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमें यहाँ पर जानकारी दी गई है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा क्या कहा गया है, कब पैसे दिए जाएंगे और कितने रुपए दिए जाएंगे उसके विषय में। तो देख सकते हैं शिवराज सरकार महीने की हर दस तारीख तक इस योजना के लाभार्थियों के अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र यानी कि डीबीटी के माध्यम से पैसे भेजती है। लेकिन इस बार चुनावी माहौल है और शिवराज सरकार का ये कार्यकाल जो पुराना कार्यकाल है वो ख़त्म हो रहा है। ऐसे में इस बात को लेकर आशंका जताई जा रही थी कि पैसे इस बार वक्त से पहले मिलेंगे या नहीं, लेकिन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस पर अपडेट दे दिया है। जीत की साफ होती तस्वीर के बीच, यानी कि जब जीत रही थी बीजेपी उस समय की ये दोस्तों ये अपडेट है। जीत की साफ होती तस्वीर के बीच शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि जो ये जीत हासिल हुई है मैं अपनी बहनों को प्रणाम करता हूँ। उसके बाद और भी डिटेल्स लिखे गए हैं दोस्तों। मेन चीज़ जो लिखा गया है मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों जो मेन डिटेल्स लिखे गए हैं कि अभी मिल रहे हैं बारह सौ पचास रुपये, अब तारीख आ रही है। यहाँ पर बताया गया है कि अब तारीख आ रही है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा एक एक बात पूरी होगी, जो भी बात कही गई थी, यानी कि दोस्तों जो तीन हज़ार रुपये लाभार्थियों को दिए जाने की बात कही गई थी दोस्तों, उसकी दोस्तों यहाँ पर बात कही गई है कि जो भी वादा किया गया था वो पूरा किया जाएगा और अब लाडली बहना लखपति बनेंगी। यहाँ पर दोस्तों क्लियरली जानकारी दी गई है। साथ ही इस बार ladli behna yojana के तहत जो सातवां किस्त है वो एक से दो दिन के अंदर आ, सभी लाभुकों के खाते में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। और जो अपडेट है उसमें यह बताया जा रहा है कि इस बार लाभुकों को तीन हज़ार रुपये जो किस्त है वो दिए जाएंगे। जैसे ही ऑफिशियल इससे संबंधित जानकारी आएगी सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर ही जानकारी मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा के रखिएगा। धन्यवाद।